हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों, उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी pregnancy भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। हर गर्भवती महिला यही चाहती है कि उसकी नॉर्मल डिलीवरी हो, स्पेशली आज के टाइम में जहां पर नॉर्मल डिलीवरीज बहुत ही कम हो रही है और सिजेरियन डिलीवरीज के रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। बहुत सी लेडीज़ हमें ऐसी मिलेगी जिनकी सिजेरियन डिलीवरी ही होती है।
और कुछ
कुछ लेडीज़ ऐसा सोचती है कि वो जो नॉर्मल डिलीवरी का पेन है वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, इसलिए वो चाहती है कि उनकी सिजेरियन डिलीवरी ही हो जाए और वो सिजेरियन ही करवाती है। तो देखिए दोस्तों, आपको नॉर्मल डिलीवरी से घबराना नहीं चाहिए, ये एक नेचुरल प्रोसेस है। और आज की इस वीडियो में आज हम यही जानेंगे कि नॉर्मल डिलीवरी आपकी भी हो सकती है, बस आपको कुछ चीज़ों को फॉलो करना है। दो से तीन चीज़ें हैं सिर्फ, जिससे जो आपकी नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस है वो आसान हो जाए और कम समय में आपकी डिलीवरी हो जाए। पेन तो आपको होगा ही, लेकिन आजकल ऐसी भी सुविधाएं हैं जिससे आप पेनलेस डिलीवरी भी करवा सकती हैं। तो नॉर्मल डिलीवरी के लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ें फॉलो करनी है, किन लोगों को फॉलो करनी है और इसे कैसे करना है, ये हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में एंड तक बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो भी ज़रूर करें और वीडियो देखने के बाद पसंद आती है तो इसे लाइक भी ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले बात करेंगे नॉर्मल डिलीवरी मतलब क्या। नॉर्मल डिलीवरी यानी आपके जब नौ महीने कंप्लीट होंगे और डॉक्टर ने आपको जो एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट दी है उस समय पर आपको पेन स्टार्ट होंगे धीरे धीरे करके। और ये दर्द कैसा होगा, तो हर पहले हर दो घंटे में आपको ये दर्द होगा और पेन स्पेसिफिक कैसा होगा, जैसे आपको पीरियड्स के वक्त होता है वैसा पेन होगा। और जब आपको पेन आएगी तब आपका पेट बहुत ज्यादा कड़क होगा, हार्ड हो जाएगा। और धीरे धीरे जो आपका पेन है वो हर दो घंटे में पहले आएगा, फिर एक घंटे में, फिर आधे घंटे में, ऐसा धीरे धीरे करके जो पेन का टाइम है वो कम होता जाएगा। और इस तरह से धीरे धीरे आपके जो पेन है वो बढ़ते जाएंगे, आपके लेबर के स्टेज बढ़ते जाएंगे और फिर एक समय में आपको सीनियर दर्द होगा और उसके बाद आपका बच्चा बाहर आ जाएगा। तो अगर आप भी चाहते हैं कि मैंने अभी जो प्रोसेस बताई है नॉर्मल डिलीवरी के लिए वैसे आपके भी हो और थोड़ी देर के लिए दर्द होता है बहुत ज़्यादा, लेकिन उसके जो रिजल्ट होते हैं ये बहुत ही अच्छे होते हैं, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी ये एक नेचुरल प्रोसेस होती है जिसमें हमें ऑपरेशन वगैरह नहीं करवाना पड़ता है और इसमें हमारी बॉडी जल्दी से रिकवर भी हो जाती है और ये हमारे लिए फायदेमंद ही होता है।
तो इस
इसके लिए सबसे पहली चीज़ आपको through out the pregnancy active रहना है। एक्टिव रहना है यानी ऐसा नहीं कि पूरे दिन भर आपको भाग दौड़ करनी है, बिल्कुल भी आराम नहीं करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको जितनी ज़रूरत है उतना आराम भी करना है, लेकिन सुबह आपको वॉक करना है, शाम में वॉक करना है, कुछ घर के काम करने हैं। अगर आप झाड़ू पोछा करती है तो इससे भी आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। और बैठकर झाड़ू पोछा करने की वजह से आपकी जो पेल्विक फ्लोर की मसल्स है वो मजबूत होती है, उसमें ताकत आती है। ये आपके लिए एक एक्सरसाइज ही है।
है।
जब आप डिलीवरी के लिए जाएंगे तब आपको जब पुश करेंगे उसमें कोई डिफिकल्टी आपको नहीं आएगी, आप अच्छे से पुश कर पाएंगे, आप में स्टेमिना बना रहेगा। और अगर आप वर्किंग लेडी है, आप ये काम नहीं कर पाएगी घर के, तब आपको क्या करना है, आप वॉक कर सकती है और आप अपने डॉक्टर से पूछकर जो एक्सरसाइज डॉक्टर ने बताई है पेल्विक फ्लोर को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए वो कर सकती है। दिन भर में अगर आप 20 मिनट्स भी ये करती है तब भी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी।
नॉर्मल डिलीवरी के लिए। तो अगर आप चाहती हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो तो आपको अपने आप को एक्टिव रखना ये पहली, सबसे पहली चीज़ है और ये आपको प्रेग्नेंसी की शुरुआत से ही करना है। ऐसा नहीं है कि आप नवा महीना लग गया है और आप प्रिपरेशन कर रही है, ऐसा आपको नहीं करना। आपको पूरी प्रेग्नेंसी में तैयारी करनी है अपनी डिलीवरी को नॉर्मल बनाने के लिए।
करना है।
अब बात करेंगे दूसरी चीज़ की जिससे करने से आपके नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस 99% बढ़ जाते हैं। वो क्या है? वो है गाय का देसी घी। तो गाय का घी कब, कैसे और कितना पीना है और इसका साइंटिफिक रीज़न क्या है ये हम जानेंगे। आपने आपके घर में भी इस चीज़ के बारे में सुना होगा, आपकी जो मम्मी, दादी, नानी वगैरह है उनसे कि आपको घी का सेवन ज़रूर करना चाहिए प्रेग्नेंसी में। आपको घी का सेवन कब से करना है? जब आपका सातवां महीना कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपको घी का सेवन करना है। और घी को आपको कब पीना है? इसे आपको रात को सोते सोने से पहले पीना है। आपको क्या करना है, आधा कप पानी लेना है, इसे बॉईल करने के लिए रख देना है और बॉईल होते समय इसमें एक चम्मच घी डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपने अपने घर में ये भी सुना होगा कि आपको चाय में या फिर दूध में घी को डालकर पीना चाहिए, तो ये बात भी सही है, लेकिन पानी के साथ अगर आप पीती है तो ये आपकी नॉर्मल डिलीवरी में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। पानी में डालकर पीने की वजह से आपको इसके बेनिफिट और ज़्यादा मिलेंगे और बहुत ही जल्दी मिलेंगे। और घी पीने का आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आपका पेट अच्छे से साफ होगा, आपको कब्ज़ की समस्या नहीं रहेगी, जिसकी वजह से आपके पेट में मल स्टूल जमा नहीं रहेगा और इसकी वजह से आपका बच्चा जो है वो आसानी से नीचे आ पाएगा और अपनी पोजीशन ले पाएगा नॉर्मल डिलीवरी के लिए। तो रोज़ाना आपको एक चम्मच घी का सेवन करना ही है इसी तरह से। लेकिन अगर आपको दिन में से दो बार से ज़्यादा अगर आपका पेट साफ़ हो रहा है तो आपको घी की जो क्वान्टिटी है वो कम कर देनी है, आधा चम्मच ही घी का इस्तेमाल करना है। अगर आधा चम्मच लेने से आपका पेट दिन में दो बार अच्छे से साफ़ हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसका सेवन कर सकती हैं। और अगर एक चम्मच घी लेने से भी आपका पेट साफ नहीं हो रहा है तो आप घी की क्वांटिटी बढ़ा सकती हैं, अपने डॉक्टर से बात कर सकती हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, जब आपकी नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस होगी उसके लिए आपका जो पेल्विक एरिया है वो अच्छे से सॉफ्ट होना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब आपका आठवां महीना खत्म हो जाए तब आपको एक टब लेना है और इसमें गर्म पानी डालना है, यानी गुनगुना पानी लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म भी ना ले। और इस टब में आपको बैठना है सुबह और शाम में। इससे क्या होगा, आपके मसल सॉफ्ट होंगे और जब आपकी लेबर पेन स्टार्ट होगी तब आपका बच्चा आसानी से नीचे आ पाएगा। आपका आठवां महीना खत्म हो जाए तब आपको ये स्टार्ट कर देना है। और अगर आपको आखिरी महीने में बहुत ज़्यादा खुजली रहती है प्राइवेट पार्ट में या फिर डिस्चार्ज वगैरह बहुत ज़्यादा होता है तो आप इसी गर्म पानी में, गुनगुने पानी में क्या डालें, सेवलॉन डालें या फिर डेटॉल डालें, आपको इस चीज़ से दो फायदे भी मिल जाएंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, जो हमारे घर में अक्सर कहा जाता है कि आखिरी नवी महीने में हमें इन चीज़ों को खाना चाहिए, जो गर्म तासीर वाली चीज़ें होती है इन्हें खाना चाहिए, तो हमें अपने बुजुर्गों की बात को मानना है और इस समय हमें गर्म चीज़ें खानी है, जैसे कि आप ड्राई फ्रूट्स के लड्डू खा सकते हैं, अजवाइन के लड्डू खा सकते हैं, केसर वाला दूध, हल्दी वाला दूध आप पी सकते हैं। इससे क्या होता है, हमारा जो बच्चा है वो आसानी से नीचे आने में मदद मिलती है, हमारी मसल स्ट्रांग होती है और हमारी नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
और इसी के साथ आपको जो डॉक्टर ने आयरन की, विटामिन की दवाइयाँ दी है वो भी आपको लेना है, जिससे आपको ताकत मिलेगी, आपके हीमोग्लोबिन की कमी आपके अंदर नहीं रहेगी।
कि आपकी
बॉडी में आयरन, विटामिन, कैल्शियम सब अच्छे से होने चाहिए, जिसकी वजह से आप थक नहीं पाएगी।
वरना आप
एक या दो स्टेज में ही थक जाएगी और आपकी डिलीवरी इस वजह से भी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाएगी। आपको अपनी डाइट भी अच्छी लेनी है, आपको मेंटली फिजिकली स्ट्रांग रहना है और आपको अपना एक एटीट्यूड बनाना है कि आप भी नॉर्मल डिलीवरी कर पाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, तो इन चीज़ों को ज़रूर फॉलो करें, आपकी भी डिलीवरी नॉर्मल ज़रूर होगी।
तो।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.